डिलिवरी के बाद पहली बार कैमरे पे आई दीपका कक्कर बेबी को बताया शोयब का कार्बन कॉपी हेलो आप देख रहें फोस्ट इंडिया टैली और मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त रजनी एक बार फिर से मैं आपके लिए शोयब इबराहिम और दीपका ककर और उनके बेबी से जुड़ी खबर लेकर आई हूँ डिलिवरी के बाद पहली बार दीपका ककर सामने आई है अपने ब्लॉग में शोय बिबराहिम ने अपने ब्लॉग में दीपका ककर के साथ मिलकर अपने बेबी के हेल्थ अपडेट दी क्या कुछ कहा शोय बिबराहिम और दीपका ककर ने चलिए आपको बताते हैं इस वीडिय के जर्ये अपने फैंस को अपने बेबी की हैल्थ अपडेट दी है क्योंकि उनके फैंस भी बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं कि कब उनकी बेबी की तज़्वीर सामने आएगी और उनकी बेबी से जुड़ी खबर मिलेगी आपको बता दे दीपका ककर ने 24 जून को बेबी दीपका ककर और शोईब इबराहिम ने बताए कि उनका बेबी काफी ठीक है वो दिन में एक दो बार अपने बेबी से मिल पाते हैं एक्चली उनकी प्री मैच्चोर डिलियूरी हुई है जिसकी वज़े से उनका बेबी अभी न.I.C.U. में है लेकिन जल्दी वो बाहर आ ज क्साइगा उसके बाद' शोईब इब्राहिम और दीपका कककर अपने बेबी से अपने फैंस को मिलाएंगे शोईब इबराहिम ने बताए कि उनकी family का कोई भी मेंबर अभी तक उनके बेबी बयूसे नहीं मिल पाया है लेकि शोईब इबराहिम दिन में दो बार उससे मिलत यानि कि शोई विब्राइम का कार्बन कॉपी है उन्होंने बताए कि वो जल्दी अपने बेबी बॉय का नाम भी रिलीव करेंगे लेकिन उससे पहले उन्होंने कहा हम अपने बेबी को छोटू नाम से बुलाते हैं वेल फैंस तो काफी एक्साइटेड है कि कब उनके बेबी बॉय का नाम रिलीव होगा और उनके बेबी बॉय को देख पाएंगे वेल इस तरह से दीपका ककर और शोईब इब्राइम अपने बेबी से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट अपने फैंस को देते रहते हैं वेल डिलीवरी के बाद पहली बार दीपका ककर कैमरे के सामने आई और उनने अपने ब्लॉग के जरीए बताएं कि उनका बेबी बॉय शोईब इब्राइम का कारपन कॉपी है आप कितने एक्साइटेड है दीपका और शोईब के बेबी का नाम जानने के लिए हमारे कॉमेंट सेक्शन में जाकर कॉमेंट करके जरूर बताएं चैनल को लाइक शोड़ सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले